Sania Mirza से डिवोर्स में डेढ़ साल लग गया। एक शर्त पे बात फंसी हुई थी। वो शर्त क्या थी? उस शर्त के होते हुए लगता था कि दोनों एक हो जाएंगे। सना बीच में से दूध में से बाल की तरह निकलती हुई नजर आ रही थी, लेकिन सना को बहुत अच्छे से गुर मालूम है कि किस तरह से किसी का घर उजाड़ना है और किस तरह से किसी आदमी को ट्रैप करना है। मिर्ज़ा मलिक शो के दौरान दोनों एक बार फिर से करीब आ गए थे, अपने लिए आए थे, अपने बच्चे के लिए आए थे। सना ने कैसे शोएब को एक बार फिर से फंसाया। शोएब मलिक और सना जावेद ने दो घर मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिए। तुम्हें खुदा याद नहीं, उमैर जसवाल जो कि सना के एक्स हस्बैंड हैं, उन्होंने दिल चीर के रख दिया। बहुत ही अफसोसनाक अमल है। शादी जो है वो सब करते हैं, एक नहीं मुतअद्दिद शादियां भी करते हैं, लेकिन इस तरह से किसी का बसा बसाया घर तोड़ के, किसी के आदमी को फंसा के या आदमी किसी औरत को फंसा के, और तीन माह पहले शादी हुई होती है, इतनी गलाज़त और इतनी गंदगी के बाद जब ये रिश्ता निकल के सामने आता है तो पूरे पाकिस्तान में मुबारकबाद कोई नहीं देता, सिर्फ थू थू कर रहा होता है। शोएब मलिक इस वक्त खामोशी से बांग्लादेश प्रीमियर लीग जो है वो खेल रहे हैं और तीसरी शादी करने के बावजूद इस वक्त तो अकेले हैं, कोई बीवी उनके साथ नहीं है। और ये जो अकेलापन है कि उनका एक बेटा है लेकिन फिर भी वो बेटा अब उनके साथ नहीं है, बेटा बाप को फरामोश कर रहा है। और इसी शर्त पे जो है ये तलाक हुई थी कि बेटा बाप का नाम तक जो है नहीं लेगा। आ, ये ज़िंदगी भर अब एक खला है जो पुर तो नहीं हो सकती, लेकिन आ, अब जो Sania Mirza और उमैर जसवाल हैं, जो कि इन दोनों के एक्स हैं, इन्होंने अपने दिल, दिल की भड़ासें निकालना शुरू कर दी हैं। उमैर जसवाल की लेटेस्ट पोस्ट से जाहिर होता है कि वो किसी भी सूरत तलाक देने पर बिल्कुल भी रजामंद नहीं थे और शदीद मजबूरी में उन्हें दबाव डलवा के ये तलाक दिलवाई गई है। क्योंकि आप देखें कि गेम कितनी गंदी खेली इन दोनों ने, मजबूर किया शोएब मलिक ने Sania Mirza को कि वो खुला लें। पिछले दो साल से तीन साल से जब अफेयर चल रहा था और सानिया को पता चल गया था तो वो तलाक नहीं दे रहे थे कि मैं अगर तलाक दूंगा तो दुनिया मुझे थू थू करेगी, तो सानिया खुला लेगी, तो लोग लोगों को मैं कह सकता हूँ कि सानिया ने खुला लिया। दूसरी तरफ इनकी जो करंट वाइफ है उनकी भी गेम आप चेक करें कि अगर मैं खुला लूँगी तो लोग मुझ पर थू थू करेंगे, तो अब उस पर जो इनके एक्स हस्बैंड थे उमैर जसवाल पे प्रेशर डलवा के, डरा के, धमका के, कॉल्स करवा करवा के उनसे तलाक दिलवाई है ताकि दुनिया यही कहे कि बेचारी तो मजलूम थी, इसको तो इसके शौहर ने तलाक दी है। अच्छा जी, मैं आपको ये बताती चलूँ कि शोएब और Sania Mirza की खुला जून 2023 में हो चुकी थी, लेकिन उमैर जसवाल ने सना को छोड़ने से इनकार कर दिया था। अब उमैर जसवाल ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है कि तुम्हें खुदा भूल चुका है जो ऐसे गलत काम कर रहे हो। असल में ये उमैर जसवाल का एक गाना है जो उन्होंने दस महीने कबल जो है वो गाया था। ये वही वक्त था जब उनकी बीवी सना जावेद और शोएब मलिक जो है उनकी दोस्ती चल रही थी और दोनों एक दूसरे से मुलाकातें करते थे, घूमते फिरते थे, मुल्क से बाहर घूमने फिरने जाया करते थे। उमैर जसवाल ने सना और शोएब की शादी के बाद फिर से इस गाने के कुछ बोल जो है, कुछ हिस्से अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किए हैं।
जो ज़ू मायनी है डेफिनेटली अपनी एक्स वाइफ के लिए जो कहती थी कि मैं तुमसे बड़ी मोहब्बत करती हूँ, दोनों की लव मैरिज हुई, इतने अरसे तक चक्कर चलाते रहे, उसके बाद दोनों की शादी होती है, शादी के तीन महीने बाद ही आपकी वाइफ आपको चीट करना शुरू कर दे, तो इस पर तो आपने सारी ज़िंदगी का दुख ही पालना है ना। अब जी उन्होंने इस गाने का कुछ हिस्सा इंस्टाग्राम पर शेयर किया है जिसमें वो कहते हैं कि मैं तुम्हारी हर बात जानता हूँ, मुझे छोड़ कर ना जाना, अगर तुम ऐसा करोगी तो तुम्हें खुदा याद नहीं, बताओ मेरा क्या जो है, मेरी क्या ख़ता है। ये गाना शेयर करने के बाद फैंस ने उमैर जसवाल की सोशल मीडिया जो है पर अपने भी दुख का इजहार किया और सना और शोएब पर तनकीद से भरपूर मैसेजेस लोगों ने करना शुरू कर दिए कि कैसे दोगले और घटिया लोग हैं कि इन्होंने दो घर उजाड़ के रख दिए और आराम से जो है अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ Sania Mirza ने भी जो है आखिरकार दस दिन बाद अपनी दुख भरी कहानी जो है वो शेयर की है। मुश्किल की इस घड़ी में Sania Mirza का सहारा कौन है? Sania Mirza ने बेटे इजहान मलिक और भांजी के हमरा सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की। Sania Mirza ने ये तस्वीर का जो कैप्शन है वो लिखा, लाइफ लाइंस। पाकिस्तान के साबिक कप्तान शोएब मलिक से अलहदगी के बाद Sania Mirza इस वक्त दुबई में अपने वालिदैन और बहन के साथ वक्त गुजार रही हैं। साथ ही वो सोशल मीडिया पे भी काफ़ी मुतहरिक नज़र आ रही हैं। इन्हीं दिनों Sania Mirza की अपनी भांजी के साथ अच्छी कुर्बत भी हो गई। वो बेटे इजहान के साथ तस्वीर में भांजी को भी अक्सर लेकर आती हैं। नई तस्वीर में Sania Mirza ने दोनों बच्चों को अपनी लाइफ लाइन करार दिया है। सानिया की ये तस्वीर इस बात की अक्कासी करती है कि मुश्किल की इस घड़ी में ये दोनों बच्चे ही इनके सहारा बने हुए हैं, यही दोनों इनका हौसला और ताकत है। Sania Mirza के फॉलोअर्स समेत पाकिस्तानी मारूफ शख्सियात की जानिब से इन्हें मजबूत रहने की दुआ और नेक तमन्नाओं का इजहार किया जा रहा है। Sania Mirza की हालिया पोस्ट ने देखने वालों को चौंका दिया क्योंकि जो भारतीय टेनिस स्टार हैं अब की बार बहुत कुछ कह गई हैं। डेफिनेटली घर टूटा है, घर तोड़ा गया है। तीन साल से वो कोशिश कर रही थी, वो जानती थी कि उनके मियाँ का अफेयर चल रहा है, वो चाहती थी कि ये शादी बच जाए, उनके मियाँ वापस जो है वो अपने बेटे के पास आ जाए, उनके मियाँ को एहसास हो कि वो बहुत बड़ा गुनाह कर रहे हैं, बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, लेकिन वो इंतज़ार इंतज़ार ही रह गया। शोएब मलिक की बर्थडे पर विश ना कर कर Sania Mirza ने अपने बेटे को हक करते हुए तस्वीर शेयर की और इंतहाई दुखी मैसेज शेयर किया। डेफिनेटली यादें होती हैं, बहुत अच्छे अंदाज में सालगिरह वगैरह मनाया करते थे, बेटे की भी, सानिया की भी और शोएब की भी, लेकिन बड़े दुख और तकलीफ़ की बात है। कोई इंसान, लोग लिख रहे हैं कि जी सना तो बड़ी खूबसूरत है, देखिए किसी की शक्ल खूबसूरती कुछ टाइम की होती है, ढल जाती है। इंसान की अगर सीरत और दिल ही अच्छा नहीं है, दिल ही काला और सीरत ही गंदी है, घर तोड़ने वाली है, धोखा देने वाली है, धोखा दही है, तो उस शक्ल का क्या करना है, हाँ आपने क्या करना है उस शक्ल का। सानिया ने जी इंग्लिश ज़ुबान में पोस्ट की है जिसमें कहा गया है, आप ज़िंदगी में हज़ारों चीज़ों से गुजरते हैं जिनसे मुताल्लिक लोगों को इल्म भी नहीं होता। आप ऐसी चीज़ों से गुजरते हैं जो आपको हिला के रख देती हैं, तब्दील कर देती हैं, तोड़ देती हैं, आपको तामीर करती हैं। आप बहुत मजबूत बनने की कोशिश करते हैं, लोगों को दिखाते हैं, लेकिन अंदर से वो चीज़ आपको हिला के रख देती है। पोस्ट में मज़ीद कहा गया है कि सबसे बढ़कर आप वो हैं जो आप हैं। अगली बार इन चीज़ों की वजह से अगर लोग आपको जांचते हैं तो जांचने दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुस्कुराते हुए चलते रहें, क्योंकि आपके पास किसी दूसरे पर साबित करने के लिए कुछ नहीं। आप पहले ही अपने अंदर बहुत कुछ साबित कर चुके हैं, अपने अंदर लड़ रहे हैं। इस वक्त Sania Mirza दुबई में जो है मौजूद हैं और काफ़ी नए प्रोजेक्ट शुरू कर रही हैं, प्रॉपर्टी वगैरह पे काम कर रही हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रही हैं। सानिया के लिए ये आ, मुश्किल वक्त है क्योंकि वो कम बैक कर रही हैं, वो चाहती हैं कि जी वो वापस जो है वो टेनिस में आएँ और ना सिर्फ कम बैक कर रही हैं बल्कि अपनी फ़िटनेस पे भी ध्यान दे रही हैं, कुछ प्रोग्राम्स भी कर रही हैं जो दुबई से ऑपरेट होते हैं। पूरी तवज्जो इस वक्त बच्चे पर भी है क्योंकि पहले ही बाप जो है वो रंगीनियाँ जो है रंगरलियाँ मनाता हुआ इधर उधर रहता था। सानिया को नहीं पता था, उनको लगता था कि जी बड़ा ही बिज़ी है बाप, लेकिन वो बाप जो है चक्कर चला रहा था। तो अब ज़्यादा फोकस तो अपने बेटे को जो है वो उनको देना पड़ रहा है, तवज्जो देनी पड़ रही है, क्योंकि अब माँ भी वही है, बाप भी वही है, बाप का होना ना होना जो है वो बराबर ही है। अच्छा जी, जो अल्फाज इन्होंने शेयर की हैं, डेफिनेटली किसी भी औरत का घर टूटना, तोड़ देना, और ये कोई आम शादी नहीं थी। अगर आप देखें कि Sania Mirza की शादी बहुत ही धूमधाम से हुई थी। शादी से पहले शोएब की एकदम शादी निकल आती है पहली, जो सानिया को भी नहीं पता थी। शोएब ने कहीं ना कहीं उनको शीशे में उतार लिया कि ये गलती थी और ये था वो वो था। वो लड़की आयशा, वो भी इंडिया से थी। उसके बाद सानिया ने उन पर एतबार किया, सारी दुनिया के ख़िलाफ़ गई। नौ दिन वो कहती हैं, नौ से ग्यारह दिन वो घर से बाहर नहीं निकली क्योंकि मीडिया जो है वो उन पर कैमरा रख के बैठा हुआ था। उनके घर के बाहर इतनी बड़ी तादाद में मीडिया था, लोग समझने की कोशिश कर रहे थे कि सानिया को क्या हुआ, उन्होंने शोएब मलिक से शादी का फ़ैसला क्यों किया। उन्होंने इंटरव्यूज़ में यही कहा है कि सबसे आखिर में चीज़ वो थी जो मैंने सोचा कि ये एक पाकिस्तानी है, मैंने मुझे उनसे मोहब्बत हो गई। और अब ऐसा महसूस होता है कि सानिया को एहसास हो गया होगा कि ज़िंदगी का सबसे गलत फ़ैसला शोएब मलिक से शादी करना था, उन पर एतबार करना था, और उन उन्होंने उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। सानिया की जानिब से मुस्कुरा के चलते रहने का पैगाम पढ़ने वाले जो है वो बहुत कुछ सोच रहे हैं और समझने की कोशिश करें कि इस औरत के अंदर सब कुछ टूटा हुआ है, लेकिन ये अपने आप को जोड़ कर चलने की कोशिश करें। हमारी दुआएं उनके साथ हैं और अल्लाह ताला जो है हर इंसान को, हर घर को ऐसे घर तोड़ने वाले आदमी और औरतों से महफूज रखे जो किसी की भी ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं और सोचते नहीं हैं।